सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि icds विभाग द्वारा एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें कि मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड करने के लिए पत्र जारी हो चुका है। तो जी हाँ, मिनी आंगनबाड़ी बहनों के लिए ये एक काफ़ी अच्छी खबर है। इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि जो मिनी आंगनबाड़ी केंद्र को सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड किए जाएंगे तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, किस प्रकार से अपग्रेड किए जाएंगे और इसका जो प्रतिवेदन है वो कितने दिनों में मांगा गया है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप सभी anganbadi बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। जिन्होंने भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और हाँ, जो भी anganbadi बहनें इस वीडियो को देख रही हैं वो मिनी आंगनबाड़ी बहनों तक इस पत्र को पहुंचाने का प्रयास जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसा कि देख सकते हैं बीस सात दो हज़ार बाईस को ये पत्र जारी हुआ है। icds विभाग द्वारा ये पत्र जारी किया गया है। इसकी संचिका संख्या है तीन हज़ार पाँच सौ सत्ताईस और इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सभी डीपीओ को ये पत्र जारी किया गया है। यानी कि पूरे बिहार में जितने भी मिनी आंगनबाड़ी केंद्र हैं उनको अपग्रेड किए जाएंगे। यहाँ पे नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद इस लेटर का जो विषय दिया गया है, जैसा कि आप लोग देख पाएंगे, मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को सामान्य या मुख्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड करने के संबंध में। तो इस संबंध में आपको क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, किस प्रकार से आपके केंद्र को अपग्रेड किए जाएंगे, नीचे इस पत्र में आपको बताने वाले हैं। देखिए, इसके साथ ही एक पत्र और जारी किया गया था भारत सरकार द्वारा, जो कि आठ सात दो हज़ार बाईस को जारी किया गया था। तो आइए नीचे देखते हैं और क्या कुछ लिखा गया है। जैसे कि महाशय, उपयुक्त विषय के प्रासंगिक पत्र के संबंध में कहना है कि भारत सरकार द्वारा जनसंख्या वृद्धि के कारण वैसे मिनी आंगनबाड़ी केंद्र जिन्हें सामान्य या मुख्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड करने की आवश्यकता है से संबंधित प्रतिवेदन की मांग की गई है। देख सकते हैं यहाँ पे भारत सरकार के द्वारा जिस प्रकार से जनसंख्या वृद्धि हो रही है तो वैसे आंगनबाड़ी केंद्र जिन्हें सामान्य या मुख्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड करना है तो उनसे यहाँ पे प्रतिवेदन मांगा जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, अतः निर्देश दिया जाता है कि विहित प्रपत्र में प्रतिवेदन ईमेल आईडी इतना पर तीन दिनों के अंदर उपलब्ध कराया जाए ताकि भारत सरकार को प्रतिवेदन उपलब्ध कराया जा सके। तो यहाँ देख सकते हैं तीन दिनों के अंदर आप लोगों से इसके बारे में जो भी डिटेल्स है वो मांगा जाएगा। जैसे कि जनसंख्या के आधार पे जो भी आप लोग सर्वे किए होंगे तो आपको वो सर्वे के अनुसार जितने भी जनसंख्या है उसकी रिपोर्ट आपको देनी होगी। वैसे एक सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में जो जनसंख्या होती है वो लगभग 400 से लेके 800 के बीच होती है। तो इन आंगनबाड़ी केंद्रों को मिनी से सामान्य आंगनबाड़ी केंद्रों में अपग्रेड किए जाएंगे। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके क्षेत्र में, आपके वार्ड में कितनी जनसंख्या है, जिसके अनुसार आपको यहाँ पे मिनी से सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड किए जाएंगे। इसे अति आवश्यक समझा जाए। तो काफ़ी ये इन्फॉर्मेटिव पत्र है और यहाँ पे देख सकते हैं मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों को सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड करने संबंधित जो प्रतिवेदन है वो यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि क्रम संख्या, जिला का नाम, परियोजना का नाम, मिनी आंगनबाड़ी केंद्र जिन्हें सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड किए जाना है और यहाँ पे आपके पंचायत का नाम, केंद्र संख्या, केंद्र का नाम और आपके क्षेत्र में अभी वर्तमान जनसंख्या कितनी है उसके अनुसार यहाँ पे आपसे प्रतिवेदन मांगा जाएगा। तो इस प्रकार से सभी मिनी आंगनबाड़ी बहनों को ये प्रतिवेदन उपलब्ध कराने होंगे, तो आपके जो आंगनबाड़ी केंद्र है उसको सामान्य आंगनबाड़ी केंद्र में अपग्रेड कर दिए जाएंगे। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।